नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों, वीडियो को देखने से पहले अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो दोस्तों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन भी ज़रूर दबाएगा। तो आज हमारा दोस्तों पार्ट बत्तीस है और हम इसमें देखने वाले हैं एक सौ बत्तीस महत्वपूर्ण प्रश्नों को। अगर दोस्तों आपने अभी तक और पार्टों को नहीं देखा है तो उन्हें भी आप प्लेलिस्ट में आकर ज़रूर से देख लीजिएगा। और सबसे ज़्यादा प्रश्न दोस्तों इसमें आपको देखने को मिलेंगे वो रहेंगे उत्तराखंड के, क्योंकि उत्तराखंड एग्जाम में ज़्यादा आती भी है और उत्तराखंड के प्रश्न आपको ज़्यादा देखने को मिलेंगे। हिंदी भी है, जीके, कंप्यूटर सब कुछ आपको इसमें देखने को मिलेगा। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा और उससे पहले अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक जरूर से कर दीजिए। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज के इन महत्वपूर्ण प्रश्नों को। तो पहला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर, सेंटर बिल्डिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर स्थित है? तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है और इसका सही उत्तर रहेगा दोस्तों रुड़की में है। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। उन्नीस सौ सैंतालीस में दोस्तों स्थापना हुई थी सेंट्रल बिल्डिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट की, तो रुड़की में है। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है दोस्तों, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी, हिमालय इंस्टीट्यूट की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? सुंदरलाल बहुगुणा, हेमती नंदन बहुगुणा, डॉक्टर स्वामी राम या फिर महर्षि महेश योगी। तो महर्षि महेश योगी तो दोस्तों ये जो चौरासी कुटिया है उससे संबंधित है। इसका उत्तर होगा यहाँ पर doctor Swami Ram. Himalaya institute hospital trust की स्थापना डॉक्टर स्वामी राम के द्वारा की गई थी उन्नीस सौ नवासी में, देहरादून में है। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न दोस्तों, रुड़की विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों रुड़की विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी अठारह सौ सैंतालीस में। तो देखिए कितना पुराना है रुड़की विश्वविद्यालय, अठारह सौ सैंतालीस में इसकी स्थापना हुई थी और फिर सातवें आईआईटी के रूप में दर्जा दिया गया था सितंबर 2001 में। अगला प्रश्न है यहाँ पर, ज्योलीकोट नैनीताल में मधुमक्खी पालन केंद्र की स्थापना की गई। तो ज्योलीकोट दोस्तों कहाँ है? नैनीताल में है और मधुमक्खी पालन जो केंद्र की स्थापना की गई थी दोस्तों ये की गई थी उन्नीस सौ अड़तीस में। तो ऑप्शन नंबर दोस्तों बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। जब आप नैनीताल को जाते हैं रास्ते में वहाँ पर ये मिलता है ज्योलीकोट, तो वहाँ है। कब की गई थी? उन्नीस सौ अड़तीस में। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड का कौन सा नगर हरित क्रांति की जन्मस्थली के नाम से प्रसिद्ध है? दोस्तों ये हो जाएगा पंतनगर। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर है पंतनगर। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला प्रश्न है, मदमहेश्वर घाटी कहाँ स्थित है? दोस्तों मदमहेश्वर नाथ, मदमहेश्वर घाटी ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी हमारा रुद्रप्रयाग में। तो रुद्रप्रयाग हो जाएगा दोस्तों इसका बिल्कुल सही उत्तर। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है दोस्तों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। तीन मई उन्नीस सौ पैंतालीस को फांसी पर चढ़ने वाले वीर केसरी चंद उत्तराखंड के किस स्थान से हैं?
पहली बात दोस्तों, एक प्रश्न यही बनता है कि वीर केसरी चंद को फांसी कब दी गई थी? तीन मई उन्नीस सौ पैंतालीस। दोस्तों ये सहायक समाज कल्याण अधिकारी के पेपर में आया हुआ था, तो किसी एग्जाम में भी बन सकता है फिर से। तो तीन मई उन्नीस सौ पैंतालीस को फांसी दी गई थी वीर केसरी चंद को, इनको दी गई थी दिल्ली में फांसी। तो ये दोस्तों कहाँ से है? ये दोस्तों चक्राता से। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में निःशुल्क भर्ती प्रशिक्षण शिविर कौन व्यक्ति चला रहे हैं? दोस्तों ये हो जाएगा यहाँ पर कर्नल अजय कोठियाल। आजकल कैंप भी लग रहे हैं, यू यूथ कैंप जो लगते हैं आजकल लग भी रहे हो। अगला प्रश्न है यहाँ पर, एक लंबे संघर्ष और आंदोलन के बाद राज्य में एक साथ दो विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी। दोस्तों उन्नीस सौ तिहत्तर में हुई थी, ऑप्शन नंबर डी, कुमाऊं विश्वविद्यालय और गढ़वाल विश्वविद्यालय से। नैनीताल हो गया कुमाऊं विश्वविद्यालय और गढ़वाल विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी एक साथ उन्नीस सौ तिहत्तर में। अगला प्रश्न है यहाँ पर, हर्षदेव औली किस स्थान से संबंधित हैं? तो हर्षदेव औली दोस्तों अस्कोट से नहीं है दोस्तों, खेती खान चंपावत से। अठारह सौ नब्बे में इनका जन्म हुआ था हर्षदेव औली। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर, खेती खान में है। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर, आदि मानव द्वारा चित्रित गुफाएं पेटसाल नामक नामक स्थान, पेटसाल नामक जो गुफाएं हैं या पेटसाल नामक स्थान किस जनपद में है? दोस्तों पेटसाल लाखों गुफा होगी, फड़कानौली, पेटसाल, दोस्तों ये सब कहाँ है? अल्मोड़ा में है। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही उत्तर, पेटसाल अल्मोड़ा में है। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला प्रश्न है, रानीखेत की स्थापना हुई थी। तो रानीखेत की स्थापना दोस्तों अठारह सौ उनसत्तर में अल्मोड़ा। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न यहाँ पर, खैट पर्वत परियु का देश किस जनपद में स्थित है? दोस्तों ये सीरीज रिवीजन के लिए काफ़ी अच्छा है, जो नए अभ्यर्थी हैं उनके लिए भी है, उनके लिए भी बहुत अच्छा है, क्योंकि हल्के और मुश्किल प्रश्न सभी देखने को मिलेंगे। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो अगला प्रश्न यहाँ पर, खैट पर्वत परियु का देश किस जनपद में है? तो ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए हमारा टिहरी। तो याद रखना आपको टिहरी है इसका उत्तर। अगला, उत्तराखंड में स्थानीय भाषा में दर्जी को कहा जाता है, टमटा, तिरुआ, पजय या फिर औजी। तो दोस्तों इसका उत्तर का ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, तपोवन उत्तराखंड में कहाँ है? वैसे दोस्तों तपोवन तो लगभग आपको तीन चार देखने को मिल जाएंगे, ऋषिकेश, वृंदावन, हरिद्वार, धाराचूला। पर इनमें से दोस्तों हम जो तपोवन कर सकते हैं तो इसका सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए ऋषिकेश वाला, क्योंकि धारचूला इनमें से, तो इसमें से तो चार तपोवन है, तो ये हो जाएगा यहाँ पर ऋषिकेश। अगला प्रश्न यहाँ पर, उत्तराखंड का पहला शौच मुक्त शहर है। उत्तराखंड का पहला शौच मुक्त शहर है, तो ये आपको यहाँ पर बताना है दोस्तों। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हड़बड़पुर, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, टनकपुर नगर की स्थापना हुई थी।
टनकपुर नगर की स्थापना हुई थी, तो ये आपको बताना है, ये हो जाएगा दोस्तों 1880 में। टनकपुर में यहाँ ब्रह्मदेव मंडी भी थी, टनकपुर को बसाया था मिस्टर ट्रक ने, पुराना नाम था ग्रास्टिनगंज, तो ये हो जाएगा दोस्तों 1880 में, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, नीम करौली बाबा का आश्रम किस स्थान पर स्थित है? दोस्तों ये हो जाएगा यहाँ पर कैंची धाम नैनीताल में है नीम करौली बाबा का आश्रम। और यहाँ बाबा कब आए थे? उन्नीस सौ बासठ में आए थे। फिर उन्नीस सौ चौंसठ में फिर वहाँ जो धाम की स्थापना है, मूर्ति की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौंसठ में। पंद्रह जून को मेला लगता है, इस बार तो नहीं लगा था। ये हो जाएगा यहाँ पर कैंची धाम। अगला है, जौनसार का प्रवेश द्वार किसे कहते हैं? कालसी, देहरादून, जौनपुर या फिर उपयुक्त सभी। तो दोस्तों इनमें से हम सभी कर सकते हैं क्योंकि जौनसार का प्रवेश द्वार उसे कालसी भी है, लेकिन इसमें से सभी कर सकते हैं क्योंकि देहरादून, जौनपुर ये सभी कर सकते हैं। अगला, पौड़ी गढ़वाल जिले का गठन कब किया गया? दोस्तों पौड़ी गढ़वाल जिले का गठन किया गया, बुक में आपको आसानी से मिल जाएगा, तो 1840 हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? चंडी प्रसाद भट्ट पर्यावरण बिल्कुल है, चंडी प्रसाद भट्ट। बचेंद्री पाल कौन नहीं जानता, पर्वतारोहण सही है। भुवन चंद्र खंडूरी, बीसी खंडूरी राजनीति बिल्कुल सही है। जसपाल राणा दोस्तों इतना बड़ा नाम और साहित्य यहाँ पर, तो आप आसानी से टिक कर सकते हैं, इनका संबंध होगा निशानेबाजी से, निशानेबाजी से इनका संबंध है जसपाल राणा का। बाकी तीनों भाई बहनों ने इन्होंने बहुत नाम कमाया। तो इसका उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी जसपाल राणा, निशानेबाजी से इनका संबंध है। अगला प्रश्न है दोस्तों, यहाँ पर आपको हिंदी के प्रश्न आप देखने को मिलेंगे। बाकी उत्तराखंड दोस्तों बीच बीच में आते रहेगी अंत तक, जहाँ तक हमारे क्वेश्चन है यानी कि 132 तक, वहाँ तक आपको उत्तराखंड 132वां प्रश्न भी उत्तराखंड का है। अगला प्रश्न है यहाँ पर, अवगूठन का अर्थ है घूंघट, गांठ बांधना, अंगूठा या फिर गूंथना। तो ये हो जाएगा दोस्तों घूंघट, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर, अवगुंठन। अगला प्रश्न है यहाँ पर, अनुरूप का विलोम शब्द है। अब इसमें दोस्तों बहुत सारे अभ्यर्थी यहाँ पर गलत कर सकते हैं। अनुरूप का विलोम यहाँ पर आपको बताना है, अपरूप, प्रतिरूप, विरूप या व्यतिरूप। ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी व्यतिरूप, बिल्कुल सही है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन एक पर्यायवाची युग में सही नहीं है? अब दोस्तों फणी उरक को कहते हैं, बिल्कुल है। सरोवर, तालाब, पुष्कर ये भी सही है। पुरंदर, अमरपति यानी कि इंद्र के लिए सही है। जलधि होता है दोस्तों समुद्र का, अम्बुद होता है बादल का, तो दोस्तों अलग अलग हो गए ये, तो ऑप्शन नंबर सी हो गया इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न है, गूलर का फूल होना, लाल पीला होना कतई नहीं, विवर्ण होना नहीं, सुंदर होना भी नहीं, ये हो जाएगा दोस्तों दुर्लभ होना, गुलर गुलर का फूल होना दुर्लभ वस्तु। अगला प्रश्न है, बभूत का तत्सम है, तो बभूत का दोस्तों यहाँ पर आपको तत्सम बताना है कि बभूत का तत्सम यहाँ पर क्या होगा, विभूति, भभूति, बभूति या भवभूति। तो बभूत का हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर विभूति।
बाकी इस शब्द से आप घर में परिचित होंगे। अगला प्रश्न है, सदैव में संधि है, तो सदाधन है दोस्तों, ये बनेगी हमारी वृद्धि संधि। दो मात्रा दिख जाए वृद्धि संधि, टिक कर सकते हैं आप आसानी से। अगला प्रश्न यहाँ पर ऐषणा का अर्थ है, तो इनमें से आपको बताना दोस्तों ऐषणा का अर्थ है, यानी कि दोस्तों अनिच्छा हो नहीं सकती, इच्छा होती, इच्छा, अभिलाषा, कामना, ये सब, ये अभिलाषा हो जाएगी इसका, अभिलाषा हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर ऐषणा का अर्थ है। अगला प्रश्न है, अधोलिखित में से कौन सा युग्म विशेषण नहीं है? तो इनमें से दोस्तों आपको बताना है कौन सा विशेषण नहीं है। छोटा बड़ा बिल्कुल है, दो तीन ये भी है, हरा पीला ये भी है, अब राम लक्ष्मण ये तो हमारे विशेषण नहीं है। अगला प्रश्न है, अधोलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? अब तत्सम नहीं है तो दोस्तों क्या होगा? तद्भव होगा, साफ सी बात है, तत्सम नहीं है तो क्या होगा? तत्सम होगा। बोध बिल्कुल है, ध्यान ये भी है, तस्कर ये भी है। दोस्तों हाथ यहाँ पर साफ साफ दिख रहा है क्योंकि हस्त होगा ये हाथ, ये होगा तद्भव। अगला प्रतिकूल का विलोम शब्द है। अब दोस्तों प्रतिकूल का यहाँ पर आपको समान हो नहीं सकता, प्रतिदर्श, अनुकूल और प्रतिकूल, तो ये आपको बचपन से पता है, अनुकूल और प्रतिकूल। अगला प्रश्न है, अपनी अप, ढपली अपना राग का अर्थ है, बंदर बांट करना कतई नहीं, संगठन का अभाव या फिर अपनी गीत गाना, अप, अपना गीत गाना, ये हो जाएगा दोस्तों अपना गीत गाना, अपनी ढपली अपना राग। अगला प्रश्न है यहाँ पर अधोलिखित में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। शुद्ध वर्तनी वाला शब्द यहाँ पर आपको दोस्तों बताना है कौन सा इनमें से होगा। दोस्तों इसका उत्तर का रचयिता, कई अभ्यर्थी ऐसा करते हैं रचयिता लिख देते हैं इस तरह से, जल्दीबाजी में होता है तो ये रचयिता नहीं होता, ये होता जैसा यहाँ पर लिखा है ये होता है ऑप्शन नंबर। बाकी अनुगृहित इस तरह से होगा, आहार होगा, ये सृष्टा इस तरह से होगा, तो ये भी सही नहीं है, ये हो जाएगा यहाँ पर आहार होगा, ये ये भी सही, ये इस तरह से ये हो जाएगा दोस्तों रचयिता, ऑप्शन नंबर ए। अगला है देवज्ञ का अर्थ है, तो देवज्ञ का दोस्तों यहाँ पर आपको अर्थ बताना है क्या होगा, गंधर्व, किन्नर, ज्योतिषी या देवता। तो ये जाएगा दोस्तों ज्योतिषी, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों ये भी, चिरंतर का विलोम शब्द है। चिरंतन का दोस्तों अचिंतन तो बिल्कुल नहीं करना है आपको, तो इसका उत्तर होगा दोस्तों नश्वर, नश्वर हो जाएगा इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न है, अनिवार्य का विपरीतार्थक है, यानी कि विपरीतार्थक विलोम वही है। अनिवार्य का यहाँ पर आपको बताना है कि इसका विलोम क्या होगा, निवारणीय, अनावश्यक, आवश्यक या फिर ऐच्छिक। तो ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी हमारा ऐच्छिक। अगला अकर्मक क्रिया, अकर्मक क्रिया दोस्तों इसमें कर्म की आवश्यकता नहीं होती है, तो अकर्मक क्रिया आपको यहाँ पर बतानी है वो है किसमें, वो अपना सिर खुजलाता है, ये चीज़ें तुम्हारा जी ललचाती हैं, मैं पुस्तक पढ़ता हूँ, श्याम सोता है। दोस्तों ये आ गया सोता है, रोता है, धोता है, ये हो जाएगी हमारी अकर्मक, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर, बाकी सकर्मक है। अगला आग का पर्यायवाची शब्द नहीं है।
आग का दोस्तों यहाँ पर अनल है, बिल्कुल है। अनिल होता तो किसका होता? वायु का होता, वो है नहीं। पावक है, बिल्कुल है। कृषाणु है, ये है। व्योम दोस्तों ये हो जाएगा आकाश का, अंतरिक्ष आकाश हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित वाक्यों में से किसमें प्रेरणार्थक क्रिया का प्रयोग नहीं हुआ? पिता उसे पढ़ाते हैं, है प्रेरणा है, पिता उसे पढ़ाते हैं। राम नहीं पढ़ता, तो यहाँ पर है दोस्तों ये राम नहीं पढ़ता, यहाँ पर प्रेरणार्थक क्रिया नहीं है। वे अध्यापक से पढ़वाते हैं, ये भी है, और अध्यापक परिश्रम कराते हैं, ये भी है। अगला निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण अंत्यस्थ नहीं है? अब अंत्यस्थ आपको बताया य, र, ल, व, तो बाकी वो है य, र, ल, व, तो ये हो, हो नहीं हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा उसमें। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है दोस्तों, उच्छिष्ट शब्द का संधि विच्छेद है। अब दोस्तों इसमें हम संधि भी जानेंगे, उत्शिष्ट, तो ये दोस्तों ये नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये उत धन शिष्ट, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही उत्तर। और संधि कौन सी होगी दोस्तों? इसमें होगी व्यंजन संधि, बिल्कुल सही उत्तर है, व्यंजन संधि होगी इसमें उत धन शिष्ट। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर फिर से आपको उत्तराखंड के प्रश्न है दोस्तों, इस तरह से आते रहेंगे, बीच में जीके, उत्तराखंड, हिंदी, हिंदी अभी फिर से आएगी, तो बने रहेगा, वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो दोस्तों एक लाइक जरूर से कर दीजिए। अगला प्रश्न यहाँ पर मूक शहर या साइलेंट सिटी के नाम से किसे जाना जाता है? अब दोस्तों उत्तराखंड में भी आपको बताना है साइलेंट सिटी, तो ये हो जाएगा दोस्तों मुक्तेश्वर, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल से उत्तर। अगला है किसका पिलग्रिम कॉटेज नाम से एक बंगला नैनीताल में है, ये आपको बताना है। पिलग्रिम कॉटेज दोस्तों ये हो जाएगा पर्सी बैरन यानी कि पी बैरन, नैनीताल की खोज की थी 1841 में पी बैरन, तो ये हो जाएगा। वैसे ट्रेल महोदय महोदय को पहले पता था कि नैनीताल है, ये हो जाएगा यहाँ पर पी बैरन। अगला प्रश्न है रामनगर को कमिश्नर रैमजे द्वारा कब बसाया गया? तो अभी आपको यहाँ पर बताना है कब बसाया गया, तो ये हो जाएगा दोस्तों 1850 में। 1850 में दोस्तों रैमजे वैसे भी पहले से जुड़े हुए थे, काफ़ी लगभग सत्ताईस अट्ठाईस वर्षों तक उन्होंने अपनी सेवाएं दी, ज़्यादा ही दी। और बाकी क्योंकि वो असिस्टेंट कमिश्नर के पद पर भी बाकी और भी बहुत सारे पदों पर रहे थे, तो कमिश्नर दोस्तों अठारह सौ छप्पन से लेकर अठारह सौ चौरासी तक रहे, तो ये हो जाएगा 1850। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, काठगोदाम रेल लाइन को बड़ी रेल लाइन बनाया गया। अब दोस्तों यहाँ पर बड़ी रेल लाइन कहा गया है, वरना अठारह सौ चौरासी वाला ऑप्शन यहाँ पर है नहीं। 24 अप्रैल अठारह सौ चौरासी जब काठगोदाम में रेल आई थी वो वाला ऑप्शन है नहीं। तो यहाँ पर पूछा है काठगोदाम को बड़ी रेलवे लाइन, ये हो जाएगा दोस्तों उन्नीस सौ चौरानबे, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है यहाँ पर, निम्नलिखित में से किसे ऋषि सरोवर भी कहा जाता है? तो ऋषि सरोवर दोस्तों कहा जाता है खुरपाताल, मालवा ताल, साता, नैनीताल। दोस्तों ये कहा जाता है नैनीताल को, ऑप्शन नंबर डी। बाकी ये सभी ताल कहाँ हैं? नैनीताल में है। अगला है हिमालय संग्रहालय की स्थापना नैनीताल में कब की गई? दोस्तों उन्नीस सौ पैंसठ नहीं है, इसका उत्तर है हिमालय संग्रहालय की स्थापना दोस्तों ये है 2005 में, कुमाऊं विश्वविद्यालय में है। ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर नैनीताल में हिमालय संग्रहालय की स्थापना 2005 में। और इसी से मिलता जुलता है हिमालयन संग्रहालय, हिमालयन, ये हो जाएगा दोस्तों उत्तर काशी में। अगला प्रश्न है यहाँ पर राष्ट्रीय पादप एवं जैविकी अनुसंधान ब्यूरो कहाँ स्थित है? तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी, राष्ट्रीय पादप एवं जैविकी अनुसंधान ब्यूरो कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये हो जाएगा यहाँ पर नैनीताल में है, तो ये हो जाएगा निकलाट नैनीताल। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल ही सही उत्तर। अगला प्रश्न है श्री आर एस टोलिया, श्री आर एस टोलिया उत्तराखंड प्रशासनिक प्रशिक्षण अकादमी की स्थापना नैनीताल में कब की गई? दोस्तों उन्नीस सौ अठानबे नहीं है, ये है उन्नीस सौ अट्ठासी। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा दोस्तों इसका बिल्कुल सही उत्तर। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो नवंबर में आपका दोस्तों एग्जाम हो जाएगा, vdo_vpdo वाला संभावना है पूरी हो जाएगा। बाकी आप अगर बीपीडीओ में अगर आपका चयन होता है तो आप यहाँ जरूर जाएंगे। तो ये हो जाएगा दोस्तों उन्नीस सौ अट्ठासी में। अगला प्रश्न है यहाँ पर हरगोविंद पंत द्वारा कब कुलीन ब्राह्मणों द्वारा हल न चलाने की प्रथा को बागेश्वर में स्वयं हल चलाकर तोड़ा गया? तो हरगोविंद पंत दोस्तों जननायक इनको कहा जाता है, सल्टका गांधी इनको कहा जाता है। तो इसका उत्तर होगा दोस्तों बागेश्वर में स्वयं हल चलाकर इन्होंने तोड़ा था उन्नीस सौ अट्ठाईस में। तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में बन सकता है। बाकी परीक्षा वाणी में भी आपको मिल जाएगा। बाकी रिवीजन के लिए ये सीरीज काफ़ी अच्छी है। अगला प्रश्न है श्रीदेव सुमन का साहित्यिक नाम, साहित्यिक उपनाम क्या था? तो साहित्य में दोस्तों वैसे तो श्रीदत्त बड़ौनी था, लेकिन ये आपको नहीं करना है, देव सुमन कर नहीं सकते। ये हो जाएगा यहाँ पर Suman Saurabh, option number C हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है चाहे दुनिया पलट जाए हिंदुस्तान नहीं पलट सकता, किसने कहा? यह आपको बताना है। बद्रीदत्त पांडे, श्रीदेव सुमन, बद्रीदत्त पांडे या फिर हर्षदेव अली। दोस्तों श्रीदेव सुमन ये नहीं है, इसका उत्तर होगा हरगोविंद पंत। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा दोस्तों इसका बिल्कुल सही उत्तर। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, इस तरह के कथन एग्जाम में बनते हैं, पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, पुस्तक है, एग्जाम में निश्चित रूप से आपको देखने को मिल सकता है। किसने यूरोपियन मिसलेनी लेखों का संग्रह किया? हरगोविंद पंत, बैरिस्टर मुकुंदीलाल, विक्टर मोहन जोशी या फिर एन डी तिवारी। तो दोस्तों इसका उत्तर होगा एन डी तिवारी, विकास पुरुष एन डी तिवारी। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल ही सही उत्तर। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, विक्टर मोहन जोशी, विक्टर मोहन जोशी द्वारा किसे जननायक की उपाधि दी गई? तो जननायक दोस्तों ये गोविंद वल्लभ पंत नहीं है दोस्तों, इसका उत्तर का हरगोविंद पंत। हरगोविंद पंत को दोस्तों जननायक भी कहा जाता है। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला है जेम्स एडवर्ड कार्बेट की आत्मकथा कौन सी है? मैन ईटर्स ऑफ कुमाऊं ये तो नहीं है, माई कुमाऊं, माई इंडिया, जंगल लोर। तो हो जाएगा दोस्तों जंगल लोर, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। बाकी रचना इन्हीं की है। अगला है माझी द माउंटेन मैन से किसकी तुलना की जाती है? महावीर त्यागी, देहरादून का सुल्तान, सोबन सिंह जीना, विक्टर मोहन जोशी या फिर माधव सिंह भंडारी। तो इसका उत्तर है दोस्तों Madhav Singh Bhandari, option number D. दोस्तों अगर आपने इसके अलावा और पार्टों को नहीं देखा है तो उन्हें भी आप प्ले लिस्ट में आकर आराम से देख सकते हैं। तो अगला प्रश्न दोस्तों ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है उत्तराखंड से संबंधित। महात्मा गांधी ने उत्तराखंड में देशभक्त की उपाधि किसे दी थी? तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, देशभक्त की उपाधि किसे दी थी ये आपको यहाँ पर बताना है। हरगोविंद पंत, हरिदत्त पांडे, विक्टर मोहन जोशी या इनमें से कोई नहीं। तो ये जाएगा दोस्तों विक्टर मोहन जोशी। तो जब गांधी जी आए थे तो तब मिले भी थे। तो जो स्वराज मंदिर है बागेश्वर में, उसमें भी विक्टर मोहन जोशी का योगदान था उसमें भी। अगला प्रश्न यहाँ पर कुली एजेंसी के दूसरे सचिव कौन थे? अब यहाँ पर आपको जोत सिंह नेगी नहीं करना है। कुली एजेंसी के दो दूसरे सचिव दोस्तों, अब ये दो ऑप्शन आप वैसे हटा देंगे। तो इसका उत्तर यहाँ पर तारादत्त गैरोला। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा दोस्तों कुली एजेंसी के दूसरे सचिव तारादत्त गैरोला। अगला प्रश्न दोस्तों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, शैलेश मटियानी का वास्तविक नाम क्या है? अब सभी में नरेश चंद्र सिंह, महेश चंद्र सिंह, सुरेश चंद्र सिंह, रमेश चंद्र सिंह। तो ये हो जाएगा दोस्तों रमेश चंद्र सिंह मटियानी। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर शैलेश मटियानी। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, उत्तराखंड के ही हैं और इसके अलावा जो हिंदी का सिलेबस है वहाँ भी है, तो कहीं भी इनसे प्रश्न बनने की संभावना रहती है। उत्तराखंड में भी इनसे प्रश्न पूछा जा सकता है और हिंदी साहित्य में भी, दोनों जगह भी प्रश्न इनसे बन सकता है। अगला प्रश्न है, सुदामा प्रसाद प्रेमी और प्रेमलाल भट्ट को गढ़वाली लेखन हेतु कब प्रथम बार साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था? दोस्तों ये प्रश्न भी आपको परीक्षा वाणी में आसानी से मिल जाएगा और इसका उत्तर है दोस्तों 2010 में। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, 2010 में मिला था सुदामा प्रसाद प्रेमी और प्रेमलाल भट्ट को। अगला प्रश्न है, मंगेश डबराल को 2000 में किस काव्य के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला? आवाज भी एक जगह है, पहाड़ पर लालटेन, मुझे दिखा एक मनुष्य, हम जो देखते हैं। अब दोस्तों जो कल वाला, जो कल वाली सीरीज थी उसमें आवाज़ भी एक जगह है, मैंने लीलाधर जगूड़ी बता दिया था।
तो ये इन्हीं की है, मंगेश डबराल की। तो 2000 में दोस्तों साहित्य अकादमी ये हो जाएगा हम जो देखते हैं के लिए, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, हम जो देखते हैं मंगेश डबराल। वीरेंद्र डंगवाल 2004 में दुष्चक्र में सृष्टा के लिए। अब दोस्तों थोड़ी बहुत जो मतलब कि जैसे कई अभ्यर्थियों को होता है कि हम जो देखते हैं के लिए इनको मिला, फिर वीरेंद्र डंगवाल भी 2004 में थोड़ा मिलता जुलता रहता है, थोड़ी दिक्कत हो जाती है जैसे आगे पीछे बोलने में, तो कभी मेरे साथ भी होता है इस तरह का। तो मंगेश डबराल को दोस्तों 2000 में मिला था हम जो देखते हैं के लिए, तो ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों अगर आपको लगता है कि किसी क्वेश्चन में माना कभी गलत हो जाता है तो आप बता सकते हैं चैट बॉक्स में, चैट बॉक्स ओपन है। अगला प्रश्न है, और जहाँ तक मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि सही रहे। अगला प्रश्न है यहाँ पर, स्वामी श्रद्धानंद द्वारा 4 मार्च 1902 को स्थापित गुरुकुल को कब डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा दिया गया? अब दोस्तों आज तक तो 1902 मैंने भी यही पढ़ा था, लेकिन यहाँ पर डेट मिल गई है, तो 4 मार्च 1902 को स्थापित गुरुकुल को डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा ये दिया गया दोस्तों उन्नीस सौ बासठ में। तो ऑप्शन नंबर दोस्तों सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, अखंड ज्योति पत्रिका का प्रकाशन 1940 में किसके द्वारा शुरू किया गया? बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। महंत घनश्याम गिरी, श्रीराम शर्मा, आचार्य श्रीराम शर्मा, या फिर श्याम सिंह, या फिर हीरा बल्लभ त्रिपाठी। तो इसका उत्तर होगा दोस्तों Shriram Sharma, option number B. अगला प्रश्न है, हिंदी का कालिदास किसे कहा जाता है? अभी कालिदास दोस्तों, इनका जन्म जो कालिदास है दोस्तों कविलठा रुद्रप्रयाग से संबंधित थे, ये हो जाएगा चंद्र कुंवर बर्तवाल। तो हिंदी का जो कालिदास कहा जाता है, कहता है चंद्र कुंवर बर्तवाल को। इनका संबंध दोस्तों रुद्रप्रयाग जनपद जनपद से है था, और ये भी एग्जाम में पूछा गया था अभी हाल के हाल के एग्जाम में कि इनका जन्म कहाँ हुआ था करके। तो अगला प्रश्न है दोस्तों, अभी उत्तराखंड के प्रश्न फिर से आने वाले हैं, बाकी हिंदी जी के सब कुछ है, कंप्यूटर अभी आने बाकी हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। और अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, जमीन पर फैलने वाली सब्जियों की व्यापारिक कृषि कहलाती है। एपीकल्चर बिल्कुल नहीं, मधुमक्खी। तो इसका उत्तर होगा दोस्तों यहाँ पर ओलेरीकल्चर, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, सेरीकल्चर का संबंध है। तो सेरीकल्चर का संबंध दोस्तों ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, रेशम कीट पालन से। तो सेरीकल्चर आपको बिल्कुल याद रखना है, रेशम कीट पालन से। अगला प्रश्न है, सेलीकल्चर में किसका उत्पादन किया जाता है? सॉरी, सेरीकल्चर तो हमारा हो गया था रेशम कीट, ये मेरी कल्चर है, मेरी कल्चर। मेरी कल्चर में किसका उत्पादन किया जाता है? फूलों का नहीं, मधुमक्खियों का नहीं, समुद्री जीवों का, या फिर वृक्षों तथा झाड़ियों का। दोस्तों महत्वपूर्ण है, तो ये जाएगा वृक्षों तथा झाड़ियों का नहीं है, ये हो जाएगा समुद्री जीवों का। तो ऑप्शन नंबर दोस्तों सी बनेगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, गिरनार पहाड़ियाँ कहाँ स्थित हैं? दोस्तों गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो गुजरात में है। तो गिरनार पहाड़ियाँ दोस्तों कहाँ है? ये गुजरात में है।
अगला है गारो खासी जयंतिया पहाड़ियाँ किस राज्य में है? असम, त्रिपुरा, मणिपुर या फिर मेघालय। तो ये सभी दोस्तों पूर्वोत्तर के राज्य दिए हुए हैं, तो इसका उत्तर होगा Meghalaya, option number A, Garo Khasi Jaintia. अगला प्रश्न है दक्षिण भारत में सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? धूपगढ़ एमपी में है, महेंद्रगिरी, डोडाबेट्टा तमिलनाडु, सॉरी अनाईमुड़ी तमिलनाडु में है। दक्षिण भारत में सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? तो ये जाएगा दोस्तों अनाईमुड़ी। तो महत्वपूर्ण प्रश्न है, आयोग ने कई बार पूछा हुआ था, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला प्रश्न है यहाँ पर राजभाषा आयोग के अध्यक्ष थे, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, बीजी खेर, फजल अली, हृदयनाथ कुंजरू या फिर के एम पणिक्कर। तो राजभाषा आयोग के दोस्तों प्रथम अध्यक्ष इसका उत्तर होगा बीजी खेर। महत्वपूर्ण प्रश्न है, ऑप्शन नंबर ए याद रखना है। अगला है उर्दू किस भाषा का शब्द है? तुर्की भाषा का, फारसी भाषा का, अरबी भाषा का, संस्कृत भाषा का। इस तरह से आपके ऑप्शन रहेंगे, वहाँ पर इस तरह से ऑप्शन नहीं होगा, वहाँ पर नीचे ए बी सी डी, तुर्की भाषा का, फारसी भाषा का, फिर इस तरह से भाषा भी पीछे लिखा होगा। आयोग इस तरह से प्रश्न देता है। तो जाए दोस्तों तुर्की का उर्दू शब्द है, तो ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है यहाँ पर अशोक के शिलालेख की लिपि क्या है? अब दोस्तों यहाँ पर आप देवनागरी कर नहीं सकते, गुरुमुखी करनी नहीं है, ये हो जाएगा ब्राह्मी लिपि। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा दोस्तों, अशोक के जो शिलालेखों की लिपि है वो है ब्राह्मी लिपि। अगला प्रश्न है यहाँ पर प्राचीन लिपि का अर्थ निकालने वाला प्रथम व्यक्ति था। प्राचीन लिपि का अर्थ निकालने वाला तो हो जाएगा दोस्तों जेम्स प्रिंसेप, ऑप्शन मैक्स मुलर नहीं है, ये हो जाएगा James Prinsep, option number D. अगला प्रश्न है जैन सूत्र में कितनी लिपियों का उल्लेख है? बारह, आठ, छः या चौंसठ। ये हो जाएगा दोस्तों अठारह, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न दोस्तों कंप्यूटर से प्रश्न है, महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में प्रश्न बनता है। एलसीडी का पूरा नाम आपको यहाँ पर बताना है। तो फुल फॉर्म दोस्तों एग्जाम में आती है, तो इसलिए इसमें दोस्तों आपका जो लूसेंट ऑब्जेक्टिव बुक है वो भी इसमें सब कुछ आपका कवर हो रहा है, तो आप बिल्कुल चिंता ना करें। तो अगला प्रश्न यहाँ पर एलसीडी का पूरा नाम क्या है? एलसीडी दोस्तों लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर, क्योंकि यहाँ पर लाइट हो गया, ये लीड हो गया, ये सेंट्रल हो गया, फिर ये हो जाएगा यहाँ पर option number D liquid crystal display, option number D. अगला प्रश्न है यहाँ पर जब कोई कंप्यूटर कोई कर्मादेश लागू करता है तो वह कर्मादेश कहाँ पर अटक जाता है? तो महत्वपूर्ण प्रश्न है, floppy disk, hard disk, ROM या फिर रैम। तो जब कोई कर्मादेश, जब कोई कंप्यूटर कोई कर्मादेश लागू करता है तो कर्मादेश अटक जाता है, ये हो जाएगा दोस्तों RAM, RAM, option number A. अगला कंप्यूटर की स्थायी स्मृति को क्या कहते हैं? C D ROM, C P U, ROM या रैम। अब दोस्तों बहुत सारे अभ्यर्थी रैम और रोम में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन रहता है, तो स्थायी हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी हमारा रोम। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो इसके बाद दोस्तों अभी और उत्तराखंड के प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे।
अगला प्रश्न है दोस्तों, ये भी आयोग ने पूछा हुआ है, हल्के में बिल्कुल नहीं लेना है ये। ए एस सी आई आई का पूर्ण रूप दोस्तों कई बार एग्जाम में बनता है, आयोग ने पूछा हुआ है, पुराने पेपरों में आप देख सकते हैं। अमेरिकन स्पेशल स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड दो में है, ठीक है, स्पेशल ये भी नहीं होगा। अमेरिकन स्टैंडर्ड ये कंप्यूटर आ गया यहाँ पर, ये भी नहीं होगा। ये हो जाएगा American standard code for information interchange. तो याद रखिएगा, ये आपको पूरा याद रखना है, एक दो बार आप लिखेंगे तो आपको याद रह जाएगा ये American standard code for information interchange. अगला प्रश्न है दोस्तों, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। ये आपको ये, ये प्रश्न या ये प्रश्न कोई ना कोई इनमें से जरूर बन सकता है। 2028 के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन किस शहर में होगा? लॉस एंजल्स, टोक्यो या फिर पेरिस या फिर एम्स्टर्डम। तो हो जाएगा दोस्तों लॉस एंजल्स में, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। 2028 के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन। अगला है 2024 में ओलंपिक खेल कहाँ आयोजित होंगे? ये तो दोस्तों बिल्कुल इसको तो आपको याद ही रखना है, क्या पता एग्जाम में बन सकता है ये, तो याद रखेगा दोस्तों रियो डी जेनेरियो नहीं है, यह है पेरिस में बन सकता है एग्जाम में, तो फिर गलती होगी तो फिर नंबर कटेगा, ये हो जाएगा पेरिस, याद रखना है 2024 में। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा खेल ओलंपिक खेल में सम्मिलित नहीं है? बाकी आपने दोस्तों तीरंदाजी बिल्कुल है, साइकिलिंग है, स्कीइंग है, बाकी क्रिकेट दोस्तों आपने ऐसा कहीं नहीं देखा होगा, कहीं नहीं सुना होगा, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, ओलंपिक ध्वज पर अंकित पांच छल्ले रिंग्स, अभी आपने दोस्तों देखा होगा जो पांच रिंग जो लगे होते हैं वो किसके प्रतीक हैं, यहाँ पर पूछा है। महाद्वीपों के, पांच राष्ट्रों के, पांच खेलों के या पांच सागरों के। तो होते हैं दोस्तों पांच महाद्वीपों के, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है दोस्तों, कुछ यहाँ पर आपको दिवस के प्रश्न देखने को मिलेंगे। तो निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? विश्व साक्षरता दिवस आठ सितंबर बिल्कुल है, आठ सितंबर को होता है। संयुक्त राष्ट्र दिवस चौबीस अक्टूबर बिल्कुल है, चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस। विश्व स्वास्थ्य दिवस सात अप्रैल बिल्कुल है। विश्व मानवा दिवस, विश्व मानवाधिकार दिवस दोस्तों एक दिसंबर ना होकर के यहाँ पर इसको एक के पीछे जीरो लगा के इसे कर सकते हैं हम दस दिसंबर, तो अब ये सही हो गया है, तो बाकी अब ये सही है, दस दिसंबर हो जाएगा इसका सही उत्तर विश्व मानवाधिकार दिवस का। अगला प्रश्न है, विश्व भर में इक्कीस फरवरी को मनाया जाता है। योग दिवस आपको पता है नहीं होता है इक्कीस जून को, शहीद दिवस ये भी नहीं होता है, अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस ये भी नहीं होता है। ये हो जाएगा दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस, तो इक्कीस फरवरी को मनाया जाता है। या फिर अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस कब मनाया जाता है? इक्कीस फरवरी, बाकी ऑप्शन होंगे वो आपको देखना पड़ेगा, तो याद रखना अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस। अगला प्रश्न यहाँ पर आठ मार्च को किस दिवस के रूप में मनाते हैं? विश्व पर्यावरण दिवस आप कहीं कर नहीं सकते।
युवा दिवस दोस्तों ये भी नहीं होगा। विश्व विरासत दिवस दोस्तों ये 18 अप्रैल को है शायद, जहाँ तक मुझे याद है, बाकी आप लोग बता दीजिएगा। ये भी महत्वपूर्ण है, ये भी आ सकता है 18 अप्रैल या मई में कुछ है विश्व विरासत दिवस, तो ये भी महत्वपूर्ण है, 18 अप्रैल 18 मई में से, बाकी एक बार बता दीजिएगा चैट बॉक्स में। और ये हो जाएगा दोस्तों 8 मार्च को ऑप्शन नंबर सी, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। अगला प्रश्न है यहाँ पर, विश्व की सबसे बड़ी जहाज रानी नहर कौन सी है? तो महत्वपूर्ण प्रश्न है विश्व की सबसे बड़ी जहाज रानी नहर, तो ये हो जाएगा दोस्तों स्वेज नहर, ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल याद रखना है। अगला प्रश्न है यहाँ पर, स्वेज नहर जोड़ती है भूमध्य सागर को हिंद महासागर को, लाल सागर को हिमत हिंद महासागर को, भूमध्य सागर को कैस्पियन सागर को, या फिर भूमध्य सागर को लाल सागर को। तो यहाँ पर हिंद है, यहाँ पर हिंद है, यहाँ पर कैस्पियन है, ये भी नहीं होगा, ये होगा भूमध्य सागर को लाल सागर को। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा दोस्तों इसका बिल्कुल सही उत्तर। तो दोस्तों यहाँ पर हम कुछ दस से ज़्यादा यहाँ पर वन लाइनर के प्रश्नों को देखने वाले हैं उत्तराखंड के, जो कि काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। दुधौली का युद्ध 1703 में ज्ञानचंद और फतेह शाह के मध्य लड़ा गया। दोस्तों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम बन सकता है। दुधौली का युद्ध कब हुआ था? तो 1703 में। किसके बीच लड़ा गया? तो ज्ञानचंद और फतेह शाह के बीच। तो ये हो जाएगा दोस्तों इसका सही उत्तर। और दोस्तों जब ये दुधौली कहाँ है? ये दोस्तों द्वाराहाट में, द्वाराहाट में है। जब मैं द्वाराहाट गया था तो वहाँ पर लिखा हुआ था दुधौली इतना किलोमीटर, तो फिर मुझे याद आया। वैसे भी खैर बुक में था, लेकिन मुझे पता नहीं था कि यहाँ है। अगला प्रश्न है यहाँ पर, बाणासुर का किला कहाँ पर है? तो बाणासुर किला कहाँ पर है? तो ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर चंपावत लोहाघाट, तो लोहाघाट में है बाणासुर का किला, मारकोट। अगला है यहाँ पर कटारमल का सूर्य मंदिर किसने ध्वस्त किया? अब दोस्तों बाकी तो सभी को पता है कटारमल सूर्य मंदिर ये सब अल्मोड़ा में है ये सब, और किसने ध्वस्त किया ये बहुत कम अभ्यर्थियों को पता होगा। तो ये जाएगा दोस्तों अली अहमद खान ने 1740 में। तो कटारमल सूर्य मंदिर अली अहमद खान, ये आपको याद रखना है। अगला है बागेश्वर और पिथौरागढ़ को कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ट्रेल पास। ट्रेल पास जो 1830 में खोज हुई थी, तो ट्रेल, ट्रेल के नाम पर दोस्तों दर्रा है, तो ये भी आपको याद रखना है। अगला है उत्तराखंड, उत्तरकाशी और हिमाचल प्रदेश को कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो उत्तरकाशी और हिमाचल प्रदेश के बीच दोस्तों श्रीकंठ दर्रा, श्रृंगकंठ दर्रा, तो ये आपको याद रखना है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है जौनसार में मौण मेले की शुरुआत किस टिहरी नरेश ने की? तो ये की थी दोस्तों महाराजा सुदर्शन शाह ने। मौण मेला अगलाड़ नदी पर लगता है, तो ये हो जाएगा दोस्तों सुदर्शन शाह।
अगला है आंचल नामक ग्रंथि वैवाहिक परंपरा का संबंध है। थारू, भोटिया, जौनसारी, बोक्सा, कुछ भी ऑप्शन में रह सकते हैं, ये ऑप्शन में रहेंगे। ये हो जाएगा दोस्तों जौनसारी, आंचल नामक ग्रंथि वैवाहिक परंपरा ये हो जाएगा जौनसारी में। अगला है गढ़वाली चित्र शैली एक सर्वेक्षण, तो एग्जाम में बन सकता है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। गढ़वाली चित्रशैली एक सर्वेक्षण डॉक्टर यशवंत सिंह कटोच की है, एग्जाम में बन सकता है, तो आपको याद रखना है। अगला Garhwal painting, some notes on Molaram, Garhwal school of painting, या सिर्फ यही आ सकता है गढ़वाल पेंटिंग किसकी है, सम नोट्स ऑन मोलाराम, सिर्फ एक ही भी आ सकता है, तो ये आपको याद रखनी बैरिस्टर मुकुंदी लाल की है, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला प्रश्न है कटीपानी गाड़ और काली नदी का संगम कहाँ होता है? दोस्तों ये तालेश्वर, ये है पिथौरागढ़ में। कटीपानी गाड़ और काली नदी का संगम यहाँ पर होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, किसान भारती पत्रिका का संपादन किसने किया? दोस्तों ये प्रश्न भी आपको परीक्षा वाणी में मिल जाएगा। तो देवेंद्र मेवाणी ने किया था। इनकी जो पुस्तक है दोस्तों पशुओं की प्यारी दुनिया, पशुओं की प्यारी दुनिया, तो किसान भारती पत्रिका का संपादन देवेंद्र मेवाणी ने किया था, याद रखना है। अगला प्रश्न है करदम का पर्यायवाची शब्द है, कंदर्प बिल्कुल नहीं, कंगाल, कोट या फिर कीच, तो ये हो जाएगा दोस्तों कीच, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है दोस्तों, अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद हैं, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य, सरल वाक्य। बिल्कुल दोस्तों मिलते जुलते हैं, एक ही से संबंधित हैं रचना के आधार पर। ये हो जाएगा दोस्तों विस्मयादि बोधक, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही उत्तर। और आपको बताना है कि अर्थ के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं, ये आपको चैट बॉक्स में बताना है, अर्थ के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, गरल सुधारिपु करही मिताई लोकोक्ति का अर्थ है, संयोग से काम बनना कतई नहीं, दोष किसी का सजा किसी को ये भी नहीं, किसी भी अनुचित बात का समर्थन करना ये भी नहीं, ये हो जाएगा दो विरोधी स्वभाव वालों का मिलन। अगला प्रश्न है, अनेकार्थी शब्द उत्सर्ग का अर्थ है, संप्रदाय से, दान से, दशा से, अवस्था से, तो ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर दान से। अगला प्रश्न है यहाँ पर, ऐसा पद जो क्रिया या संज्ञा की विशेषता न बताकर एक वाक्य या पद का संबंध दूसरे वाक्य या पद से जोड़ता है वह कहलाता है। अब दोस्तों इस संबंध बोधक नहीं है, जल्दीबाजी में टिक नहीं करना है, ये हो जाएगा समुच्चय बोधक, बिल्कुल सही उत्तर है, समुच्चय बोधक है। अगला प्रश्न है, वह मनुष्य नहीं देवता है, इस वाक्य में वह है। अब दोस्तों ये जो वह है ये आपको बताना है, संबंधवाचक कतई नहीं, निजवाचक बिल्कुल नहीं, पुरुषवाचक ये भी नहीं, ये हो जाएगा दोस्तों निश्चयवाचक सर्वनाम हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला चमाचम दोस्तों कैसा शब्द है, तद्भव होनी, तत्सम है नहीं, आगत नहीं है दोस्तों, यह देशज, देश शब्द है। अगला प्रश्न है यहाँ पर, मोहन एक अच्छा खिलाड़ी होते हुए भी पढ़ने में तेज है, ये कैसा वाक्य, सरल वाक्य तो लग नहीं रहा।
तो इनमें से आपको बताना है कैसा वाक्य होगा। मोहन एक अच्छा खिलाड़ी होते हुए पढ़ने में भी तेज है। दोस्तों ये हो जाएगा संयुक्त वाक्य, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, हिंदी को राजभाषा होने का गौरव प्राप्त हुआ। तो ये हुआ था दोस्तों आप सभी को पता है उन्नीस सौ उनचास में, उन्नीस सौ उनचास में, ऑप्शन नंबर सी। अगला है, मोहन ने केला और संतरा खाया। अब यहाँ पर दोस्तों संयुक्त वाक्य का तो ऑप्शन है नहीं, आदेश बिल्कुल नहीं, निषेध तो नहीं, खाया नहीं खाया होता तब होता, प्रश्न तो बिल्कुल नहीं, प्रश्न तो चल ही नहीं रहे, आदेश भी नहीं है, तो ये हो जाएगा विधिवाचक, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है दोस्तों, अभी और आपको उत्तराखंड के प्रश्न देखने को मिलेंगे। विधानसभा का अध्यक्ष या उपाध्यक्ष को हटाने से संबंधित प्रस्ताव पेश करने के लिए कितने दिन पूर्व इसकी सूचना अध्यक्ष या उपाध्यक्ष को देना होगा? दोस्तों ये होगा चौदह दिन। महत्वपूर्ण प्रश्न है, बाकी चौदह, पंद्रह, इक्कीस, तीस सब लिखे हुए हैं, तो चौदह दिन होगा इसका उत्तर। अगला प्रश्न है, राज्य मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है, होती है? तो ये दोस्तों विधानसभा के प्रति होती है, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में बन सकता है। अगला प्रश्न है यहाँ पर, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत वित्त आयोग का गठन किया जाता है? अनुच्छेद 140, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, अनुच्छेद तीन सौ, अनुच्छेद दो सौ उनपचास या फिर अनुच्छेद दो सौ अस्सी। तो वित्त आयोग का दोस्तों गठन पूछा है तो ये हो जाएगा अनुच्छेद 280 में। तो बिल्कुल आपको याद रखना है, एग्जाम में प्रश्न बन सकता है। अगला प्रश्न है, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है और इसका उत्तर है दोस्तों राष्ट्रपति। राष्ट्रपति याद रखना आपको। अगला प्रश्न है यहाँ पर, राष्ट्रीय महिला आयोग की प्रथम अध्यक्ष कौन थी? तो महिला आयोग दोस्तों ये बना था उन्नीस सौ तिरानबे में। जयंती नटराजन दोस्तों नहीं है, ये है जयंती पटनायक। याद रखना आपको, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है, स्वतंत्र भारत के प्रथम विधि आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? दोस्तों प्रश्न एग्जाम में बन सकता है 1950, उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ बावन या 1955। तो दोस्तों इसका उत्तर होगा 1955 में, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए थे? दोस्तों पावा में नहीं दिए थे, ये दिए थे श्रावस्ती में, कौशल देश की राजधानी श्रावस्ती में दिए थे दोस्तों बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, बुद्ध चरित जिसे बौद्धों का रामायण कहा जाता है के रचनाकार है? तो बुद्ध चरित दोस्तों ये बुद्ध का, बौद्धों का रामायण है, तो इसकी रचना की थी अश्व घोष ने। अगला प्रश्न है, सकलोत्तर, सकलोत्तर पथनाथ की उपाधि। दोस्तों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, आयोग ने पूछा हुआ है ये, ये हर्षवर्धन को दोस्तों उपाधि है हर्षवर्धन की, तो याद रखना आपको हर्षवर्धन। अगला है, ह्वेन सांग ने किसे शिलादित्य कहा है? तो शिलादित्य भी ह्वेन सांग ने हर्षवर्धन को ही कहा है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, यहाँ पर कुछ उत्तराखंड के प्रश्न और आपको देखने को मिलेंगे। किस पंवार शासक की मृत्यु रघुनाथ मंदिर में हुई थी? तो रघुनाथ मंदिर दोस्तों देवप्रयाग में है, द्रविड़ शैली में बना है, भगवान राम ने तपस्या की थी। तो ये हो जाएगा दोस्तों जयकीर्ति शाह ने, तड़प तड़प कर जयकीर्ति शाह, ऑप्शन नंबर ए। अगला है, नंदा राजजात यात्रा में किस चंद राजा, राजा ने छतौली भेजी थी? सोमचंद बिल्कुल नहीं, देवीचंद, कल्याण चंद। तो इसका उत्तर होगा दोस्तों बाज बहादुर चंद ने छतौली भेजी थी नंदा राजजात यात्रा में। अगला है, किस पंवार शासक के समय श्रीदेव सुमन की मृत्यु हुई? अब आपको पता है 25 जुलाई 1944 को श्रीदेव सुमन शहीद हो गए थे, तो उस समय कौन थे? नरेंद्र शाह। बाकी मानवेंद्र शाह तो खैर उस समय नहीं थे, उसके बाद बने। कीर्ति शाह पहले के हैं, प्रद्युम्न शाह तो बहुत पहले के हैं। तो ये जाएगा नरेंद्र शाह। प्रद्युम्न शाह चौदह में अठारह सौ चार को, ये भी सही वीरगति को प्राप्त हो गए थे। अगला है यहाँ पर किस पंवार शासक के दरबार में नवरत्न मौजूद थे? सुदर्शन शाह, महिपति शाह, फतेह शाह या पृथ्वी शाह? तो ये जाएगा दोस्तों फतेह शाह। अगला प्रश्न यहाँ पर चंद वंश का वह प्रथम शासक जो दिल्ली सल्तान, दिल्ली सल्तनत के सुल्तान फिरोज शाह तुगलक के दरबार में भेंट अर्पित करने गया था। तो फिरोज शाह तुगलक ने दोस्तों फिर गरुड़ की उपाधि दी थी, तो ये हो जाएगा गरुड़ ज्ञान चंद। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा दोस्तों इसका सही उत्तर। ज़्यादा प्रश्न नहीं बचे हैं दोस्तों, कुछ ही प्रश्न हैं। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक जोर से कर दीजिए। अगला प्रश्न है, विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ किस वर्ष में कार्यान्वित हुआ? तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो ये हो जाएगा दोस्तों उन्नीस सौ पिचानबे में, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, विश्व व्यापार संगठन यानी कि जो डब्ल्यू टी ओ है किसका अंग है? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष I am F का, संयुक्त राष्ट्र संघ का, एक अमेरिकी व्यापार संगठन या फिर गैर सदस्यों द्वारा स्थापित एक व्यापार संगठन। तो यही हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर, गैर सदस्यों द्वारा स्थापित एक व्यापार संगठन। अगला है, हंटर कमीशन की रिपोर्ट में किसके विकास पर जोर दिया गया? अब दोस्तों यहाँ पर बालिका शिक्षा आपको नहीं करना है, यह है दोस्तों प्राथमिक शिक्षा, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, किस एक्ट के द्वारा गवर्नर जनरल को अध्यादेश यानी कि जो ऑर्डिनेंस है जारी करने की शक्ति प्रदान की गई? चार्टर एक्ट 1833, इंडियन काउंसिल एक्ट 1892 या फिर इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 या फिर इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ इकसठ। ये हो जाएगा दोस्तों option number B, Indian council act 1861। अगला प्रश्न है यहाँ पर, निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम प्रेस सेंसरशिप लागू की थी? तो ये की थी दोस्तों वेलेजली ने। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, प्रेस सेंसरशिप लागू की थी वेलेजली ने, तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है, ट्रिंचिरी माई पुस्तक के लेखक कौन है? घनश्याम जोशी, यशवंत कटोच, अजय रावत, कुलदीप रावत। दोस्तों ट्रिंचिरी माई पर जो पुस्तक लिखी गई थी, ट्रिंचिरी माई, ठगुली देवी, दीपा नौटियाल जिनका मूल नाम था, तो कुलदीप रावत दोस्तों उन्होंने पुस्तक लिखी है ट्रिंचिरी माई पर, ट्रिंचिरी माई पुस्तक है, तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए।
तो दोस्तों ये थे आज के हमारे 132 महत्वपूर्ण प्रश्न। बाकी कल को एक प्रश्न और बढ़ेगा तो 133। तो इसलिए दोस्तों पहले हम इसे 200 तक पूरा करते हैं, फिर उसके बाद कुछ और शुरू करेंगे। तो अगर आपने और पार्ट नहीं देखा है तो उन्हें आप लिस्ट में आकर जरूर से देख लीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन भी जरूर दबाएगा। तो thank you friend, thank you so much. मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में।